एक्सोडस चाट्र टू वर्ड शिक्स विल्ड रीड दवुकाफ एक्सोडस चाट्र टू वर्ड शिक्स विल्ड रीड हम निर्गमन के दूसरे अदा है कि चटे वच्छन को पढ़ेंगे पालक है तर उदे टरस भाय और उदे का यह तो किती सा बालक होगा in chapter 2 verse 6, Moses was in a basket his mother put him in a basket the reason chapter 1 in the book of Exodus verse 22, if you read you can understand और उसका कारण अगर हम निर्गमन पहले दे कि बाईस वचन में पढ़ेंगे तो समझ सकते हो वो मिष्र का राजा फिरोन ने पहले से आगया दी थी और जो बच्छे या लड़के है उन्हे उस नील नदी में फेक दिया जाना था उस बालग मूसा को बचा राखने के ले उसकी माँ ने उसक तोकरी में रखा था लेकिन परमेशर के योजना के अनुसर लेलुए अनुसर के लियुक्ता क कि आपका था Amen, Alleluia Rapa, Alleluia Rapa. Amen, का निकला, somebody, Alleluia Rapa, praise the Lord, Alleluia Rapa. Alleluia Rapa. उन्हेरे रेड़े मेला एद चलिट, एद चलिट पोरांगा, okay? Okay, praise the Lord. Alleluia. और मुसा की मान ने उसे टोकरी में रखा. और उस टोकरी को उसने नील नदी में रखा. और इसके पीछे गेरा एक श्टड़ी है. लेकिन उसके बार में ज्यादा हम ने आज समझेंगे. लेकिन इबरानी की ग्यारा देके तैईस वचर में हम पड़ते हैं. मुसा की मान ने एक विश्वास के साथ वहां पर उसे रखा. उसने इसा विश्वास की परमिश्व सारे बुराई से उसे बचाय रखेगा. लेकिन अब जब फिरोन की बेटी उस नील नदी के पास आई थी, निर्कमन दोग के चैमें हम परते हैं कि उसने इस टोकरी को खोला. और बालक मुसा को उसने टोकरी के अंदर देखा. जब उसने इस टोकरी को खोला तो मुसा क्या कर रहा था? मुसा उस टोकरी के अंदर रो रहा था. जब मुसा रोकर आसु बहा रहा था मुसा के ओपर किसे दया हुआ उस फिरोन की बेटी को मुसा पर तरस आया इस सुबह के समय जए चोटा बालक मुसा ने रोया फिरोन की बेटी को उस पर तरस आया उसका पीटा एक कटोर मन का था फिरोन एक कटोर मन का वेक्ति था लेकिन उसकी बेटी को तरस आया चोटा बालक के ओपर मुसा जब रो रहा था अगर फिरोन की बेटी को इतना तरस आता थो कितने लोग कहते हैं कि मेरे परमेशर को दया होता है कितने लोग कहते हैं परमेशर फिरोन की बेटी से बढ़कर है परमेशर आपके पास दया करते हैं जब कभी आप परमेशर को देखकर पुकारते हो जब कभी आशु बाकर आप रात्ना करते हो परमेशर को आपके वो देखकर तरस आता है बजन सहिता 116 में हम पढ़ते है बजन सहिता 116 के एक में हम पढ़ते है दाव ने कहा कि मैं परमेशर से प्रेम करता हो क्योंकि उसने मेरे प्रात्म को सुना उसने कहा कि मैं प्रभू को प्रेम करता है क्योंकि प्रभू ने मुझे सुना उस बजह सही था 116 में आप बहुत सारे बातों को समझ सकते हो लेकिन दूसरे वच्छन में आप फिर कहता है क्योंकि पर्मिश्य ने मेरी और कान लगाया क्योंकि प्रभु ने अपने कान को मेरे और करकर लगाया मैं प्रभु से प्रेम करता हूँ इस सुबह कितने लोग प्रभु को कह सकते हैं मैं तुच्छे प्रेम करता हूँ क्योंकि तुने मेरे रोनी को सुना तुने मेरे प्रात्नों को सुना प्रभु ने अपने प्रात्नों को इंकर नहीं की जो परिश्य जी का सामना दाउद कर रहा था अगर उसी बजन से था 116 के 3 में आप पढ़ेंगे तो समझ सकते हो उसने अपने जीवन में संकट और दुख को देखा बजन से था 116 के 3 के अंतिम भाग को कर आप पढ़ेंगे उसने का कि मेरे जीन में सिर्फ समझ और संकट को मैंने पाया इस कटिन परिस्थित के कारण दाउद परमिश्र के और हो रहा था अगले वचन, चौते वचन में भी हम पढ़ते हैं मेरे कटिन परिस्थित के कारण मेरे संकट के कारण और छोटे वचेगे वचे नमास ने कहा कि मैने प्रभू से प्रात्व ना की करें कि आप विश्वास लटेए जब कभी आप प्रात्ना करते है मनुश्यसे से बढ़कर परमिश्र उतरा थे आपको मदद करने के लिए हमरा करता हुए जब यह कि हमें प्रात्ना करना है रब की सूती हो दाओ निका कि प्रभू मैं बहुत नीचे लाया गया मेरा परिशिती ऐसा था कि मैं नीचे किया गया शारिक तरीके से मैं नीचे हो गया अर्थिक तरीके से भी नीचे हो गया हर प्रकार से मैं नीचे होता गया लेकिन प्रभू आपकी मदद कर सकते है जो भी परिशिती का आप सामना करते हो प्रभू आपको फिर उपर उटा सकते है प्रभू की सूती हो कैसे प्रभु ने दाउद के प्रात्न का उतर दिया उसी बजन से ता कि आटवे वचन में आप पढ़ेंगे तो 116 अधियाए के आटवे वचन दाउद नहीं कहा कि मेरे प्राण को अमृतिस से उसने बचाया उसने मेरे आखों को आशो बहाने से बचाया और मेरे पाओ को टोकर खाने से बचाया और आटवे वचन में तीन चीजों कौम पढ़ते हैं पहली बात कि उसे प्राण को मरने नहीं दिया दूसरी बात उसके सारे आशों को पुँच दिया और तीसरी बात उसे प्रभु ने गिरने की मौका नहीं दिया और इसी का मतलब की परमिशन उसके प्रात्नों का उत्तर दिया दाओ ने का प्रभु मैं तुझे प्रेम करता हूँ क्योंके तू मेरे प्रात्नों को सुनता इस सुबह के समय समझो कि जब कभी आप आशो बहाते हो प्रभु का आपके लिए एक दया है वो उस फिरोन की बेटी से भी बढ़कर है जैसे पिता का बचों की और तरस आता है जैसे पिता बचों की और दया करता है वैसे प्रभु हमारी और तरस खाते है विश्वास करों की प्रभु सुनते है यही बाद दाउद ने बारवे बच्छन में कहा बच्छन सेदा 116 के बारा में उसने कहा उसने कहा कि प्रभु मैं तुझे क्या लोटा सकता हूँ प्रभु मैं तुझे क्या दे सकता जो बलायों को मैंने तेरी और से प्राप्त की तुने मुझे छुटका रहा दी तुने मेरे प्रात्वों को सुना रभू तुने मुझे चंगाई दी और उचक हिया मेरे सारे शत्रों को तुने हाराया तुने मेरे जुन में सारे आशिशों को लाया उसे का इन सारे भलाईयों के लिए मैं तुझे क्या लोटा सकता हूँ वही बज़न चाहिए था जो 16 की 12 में दाउद ने कहा और वह खुद तेरवे बच्छन में कह रहा था मैं उद्धार का कटोरा को लूँगा मैं उद्धार के कटोरे को लूँगा और प्रभू की अरादना करूँगा उससे बढ़कर कुछ भी नहीं उससे बढ़कर कुछ भी नहीं मैं प्रभू की अरादना करूँगा क्योंकि मैंने बलाई को प्राप्ट की क्योंकि मेरा प्रभू का मेरी और दया है क्योंकि मेरे प्रभु ने मेरे रोने को सुना क्योंकि मेरे प्रभु ने मुझे छुटका रा दी अब मैं छोप रहे नहीं सकता मैं प्रभु की आराद ना करूंगा प्रभु को महीमा दो प्रभु ने आपके जिमने बहुत सारे कामों को किया जब कभी आप रभू के पास रोते हो प्रभू सुनते है प्रभू की सुती हो अस्ट्रेलिया में अलेलिया, I mean in Sydney there was a hospital जब कभी आप रभू के पास रोते हो उस अस्पताल में एक बिमार वेक्तिको लाया गया उसे एक कैंसर की बिमारी थी और उस बिमारी के कारण उसका आदा मुह बिगड़ गया उसका चेरह ऐसा दिख रहा था जैसे गयल हो गया लोग उसे पैचान कर देखकर पैचान नहीं पा रहे थे लेकिन एक नर्स उसे ट्रीटमेंट कर रही थी वो एक विश्वासी थी वो पवित्र आत्मा से बरी हुई थी जब कभी उसने इस वेक्ति को देखा वो दया से बर गई अब जानते हैं उस नर्स ने क्या की शिर्फ उसे कुछ मेडिसिन सो ने दिया उस वेक्ति के ले उपराथना भी कर रहे थी वो कह रहे थे कि प्रभु में इस वेक्ति क्लिए प्रात्ना करती हो तू दया खा और इसे तू छू बार बार उसने ऐसे प्रात्ना की और जब कभी वो उसके पास आई तीन चार दिन एक अफ़ते ऐसे उसे प्रात्ना करते रही उसके प्रात्ना के कारण रभु ने सुना प्रभु ने इस वेक्ति को और दया की रभु की सूति हो उस दवायों से बढ़कर दोक्टरों से बढ़कर प्रभु ने इस वेक्ति को छुआ येश्व ने इस वेक्ति को छुआ वो उस अस्पताल छोड़ कर गया एक अच्छे चंगाई के साथ वो वहां से निकला अब रभु को महीमा दो रभु हमेशा हमारे प्रात्नों को सुनते है आप रभु से प्रात्ना कर सकते हो अब रभु के और रो सकते हो क्योंकि प्रभु तरस खाते है और फिरोन के बेटी ने उस रोते वे मुसा पर तरस खाई आज आपको विश्वास करने के प्राभु उस फिरोन के बेटी से बढ़कर है प्राभु को महीमा दो वो सारा धया का पिता है दो करंथियों पहले आदे कि तीसरे वचन में पढ़ते है दूसरे करंथियों पहले आदे कि तीसरे वचन अमारा परमेश्य स्रिफ तसली का पिता नहीं उस पहले आदे तीसरे वचन में पढ़ते है वो दया का पिता है किते हैं लोग कहते हैं आप रभु दया का पिता है रभु किस्तूती हो वो दया का पिता है आप उस वर के पिता के पास दौड सकते हो वो हमारी मदद कर सकते है दो कुरिंधिया पहले दे के तीसरे वचन में हमने बढ़ा पॉल उस कलीशे को लिख रहा था हमारा परमेशर तरस खाने वाला पिता है रभू की सूती हो अलेलूया परमेशर ने बहुत सारी लोगों समस्या से चुटका रहा दे और आज वो ही परमेशर जीवित है सिर्फ हमें रोना है वो हमारे रोने को उत्तर देता है और क्योंकि उस दया के कारण वो हमारे जरुटों को पूरा करता है कि दो लोगों कि परमेशर हमारे जरुटों को पूरा करते है परमेशर जरुटों को पूरा करते है वो उसके दया के कारण है मर्कुस के आठवे अदियाए के दूसरे वच्छन में हम पढ़ते हैं मर्कुस के आठवे अदियाए के दूसरे वच्छन येश्य मस्जी के साथ बहुत लोग इकटा हुए थे बहुत ज्यादा लोग इकटा हुए थे कितने दिनों तक वो येशु मस्जी के साथ थे वो सब येशु मस्जी के साथ कितने दिनों तक थे तीन दिनों तक येशु के साथ थे बिना बोजन के बिना कुछ खाये उन्हेंने येशु मस्जी के साथ समय को बिताया और जब येशु मस्य न उस बीड को देखा हम परते कि प्रभु को उन पर दया आया येशु को उन पर तरस आया अगर मरकु साथ के तीन में आप पड़ते हो मरकु साथ के तीन में आप पड़ते हो येशु न गा कि इन में से कुछ ऐसे है वो बहुत दूर से आये हैं येशु इस बात को समझे है कि कुछ लोग बहुत दूर से आये थे अगर मैंने खाली पेट से बेश दू तो शायद वो घिर जाएंगे शायद वो चक्कर आएगा उन्हे प्रभू उन्हें बोजन देना चाहते थे क्योंकि उसे उन पर दया मिला क्या विश्वास दे प्रभू हमारे देखबाल को पूरा कर सकते है प्रभू हमारे जिन में सारे उपलब्दि को कर सकते है जब वो हमारे और दया करता है चाहर प्रकार से परमिश्र में जर्रतों को पूरा करते है परमिश्र आपके जरुदों को चार प्रकार से पूरा करते है पहला परमिश्र लोगों की ओर से आपके जरुदों को पूरा करते है किसी कुछ लोगों के द्वारा परमिश्र आपके जरुदों को पूरा करते है उत्पति के 45 सदिया में हम पढ़ते है उटपती पैतालिस अधिया के साथवे बच्छन और अब जानते यूसफ के बाई मिस्रा आये थे वो सब काली घूनी के साथ आये थे वो उनके लिए गेऊ चाते थे वो खाली हातों के दखाली भोरियों के साथ आये थे अंत में वो लोग समझ पाए कि ये उसका भाई यूसफ है अब जानते पैतालिसे साथ में यूसफ भाईयों से क्या कह रहा था ये ऐसा ने कि आपने मुझे मिस्र बेजा आप लोग ने मुझे मिस्र नहीं बेजा लेकिन आपको मदद करने आपके जरुत को पूरा करने आप लोग के लिए सारे गहों को देने के लिए मिस्र में आपके आने के पहले मिस्र में आने के पहले प्रभू ने मुझे या बेजा आपके जरुत को पूरा करने के लिए यूसफ ने का कि परमेशर खुद ने मुझे बेजा अब परमेशर को धनिवाद दो कुछ हमें परमेशर आपके ज़रत को पूरा करते कुछ लोगों के द्वारा तो आपको उस बात को समझना और परमेशर को धनिवाद देना है फिलिपिया चार के पंदरह में हम पढ़ते है फिलिपिया चार के पंदरह में हम पढ़ते है पॉल उस क्या लेक रहा था पॉल उस कह रहा था जब मैं सेवकाई में आया था शुरुवात के दिनों में जब मैं मैसीडोना से आया था किसी को जानता भी नहीं और किसी कलीशा ने मुझे सेवके में मदद नहीं की पालूस उस फिलिपी कलीशा को कह रहा था सिर्फ तुम लोग ने मैं जरुतों को पूरा करने के लिए मदद की रभू की सूती हो और पालूस की सेवके के लिए परमेशन ने उस फिलिपी कलीशा में कुछ लोगों खड़ा किया जब बाकी लोग अपने हाथ को बंद कर रहे थे जब बाकी सारे लोग मन को कटोर कर रहे थे रबने पॉल उसके लिए उस फिलिपिक कलिशा में कुछ लोगों खड़ा किया इस सुबब के समय आपके जरुतों को भी परमेशर कुछ लोगों के द्वारा पूरा कर सकते है किसी तरीके से प्रभू आपके जरुतों को पूरा करेंगे तो कि प्रभू मैं विश्वास करता हूँ कि तू मेरे जरुतों को पूरा कर सकता विश्वास करो कि प्रभू देख बार करेंगे वो यहुवाई रहे है वो यहुवाई रहे है आपके चोटे जरुतों या बड़े जरुतों से प्रभू पूरा कर सकते है और दूसरा कोई मनुश्य नहीं प्रभु कुद आपके सारे जर्डों को पूरा करेंगे कौन आपके जर्डों को पूरा करेंगे प्रभु कुद आपके जर्डों को पूरा करेंगे my God is the source of all my supply मेरे प्रभु की और से सारा वो मजद आता आपके पास वो ऐसा जगह है कोई USA या कई और से नहीं आपको परमीशर की और से मिलता कि तो लगे जे मुझे प्रभु की और से प्राप्त होता मेरा जगह स्वर्ग है स्वर्ग से परमीशर आपके जरुतों का पूरा करेंगे जब कोई आप गुटना टेकेंगे आप मैसूस करते कि प्रभु की और से मदद मिलता आज अचे बहुत लोग जो बाग की जगह जाते है वो ऐसे बहुत सारा जगह जाते है अंत में वो गड़बर में हो जाते है अंत में और तूट जाते है आपको ऐसे जगह भागने के ज़रुत नहीं सिर्फ उस प्रभु पर विश्वस करो जिसकी अपराद करते हो जिसका सेवा आप करते हो वो आपके लिए वो जगह जैसे मदद मिलता करित का नदी सूक सकता वो खवा शायद भाग जाएगा लेकिन प्रभु अलिया के ले निरंतर जरुत को पूरा कर रहे थे वो मदद आने का जगह कोई करित का नदी आपको नहीं वो जगह परमिशर की हो नहीं किदेन लोग के प्रभु की ओर से आता हात उटाकर को कि मेरा मदद प्रभु की ओर इस्रेयल लोग मर्वी में प्रविष्क है जो कुछ उनने लाया सब कुछ खतम हो गया अब खाने के लिए कुछ नहीं था उनके हाथों में कुछ नहीं था प्रभू उनके परिष्टी को समझ रहे थे अब जानते हैं प्रभू ने क्या किया प्रभू ने स्वर्च रोटी को लाया रब ने स्वर्च से उस मन्ना को लाया कि दो लो कहते है कि कोई भी तरीके से प्रभू मेरे जरुतों को पूरा करेंगे किसी भी तरीके से प्रभू आपकी जरुतों को पूरा कर सकते अप नहीं जानते प्रभू कैसे जरुतों को पूरा करेंगे लेकिन विश्वास करो प्रभू योग यह है को मेरा प्रभू से संभव है तीसरी बात सिर्फ प्रभू आपके मदत नहीं करते है प्रभू आपके हाथों को बल देगा आपके कुछ के हाथ आपके जरुतों को पूरा करेंगे अपने हाथ उटार को प्रभू तु मेरे हाथों को बल देता और तु ऐसा करेगा कि मेरे हाथ से मेरे जरुत पूरा हो जाएंगे और बचन में योशु के 5 के 12 में हम पढ़ते है योशु के 5 के 12 में बचन इस्राइल लोग कानान में प्रविश किये उन्हें बीच को बोया और गेहू निकला और उन्हें अपने खेट से बहुत कुछ मिला और गेहू और फलो से लोग आनन मना रहे थे रब की सूती हो क्योंकि वो बीच को बो रहे थे अब कनान में उन्हें सब कुछ पाया क्योंकि उन्हें बीच को बोया उन्हेंने केट के और थैयारी की और उसमें बीच बोया और वो जरुद को अपना पूरा किये अब वो मना रुख गया 40 वर्षे जो प्रभु ने दिया वो रुख गया क्योंकि प्रभु का अपने लोग के ले एक दूसरा योजनाब है कि दुने कहते कि प्रभु का आपके ले एक अलग योजना है आप एक काम ये एक व्यापर को शुरू करेंगे और कैसे तो आप करेंगे आपके खुद के हाथों से कुछ आप करोंगे और प्रभु से आशिश करेंगे और प्रभु आशिश करेंगे Isaac ने बीच को बया क्योंकि प्रभुने उसे आशिष दी कितना गुना उसे मिला 100 गुना उसे मिला वो इसक का काम था कि वो बीच को बया और प्रभु का काम था उसे 100 गुना देने को प्रभु की सूती हो अलेलोया रभाँ अलेलोया sometime the Lord meets your needs through your enemies कुछ समय प्रभु आपकी जरुतों के शत्रों से पूरा करेंगे तो आपकी शत्रों के द्वारा प्रभु आपकी जरुत पूरा करेंगे अगर निर्गमन दो के नौक आप पढ़ेंगे निर्गमन दूसरे दे के नौवे बच्छन और पहले से मुसा की बड़ी बेन मिर्यम ने अपनी मा को लाया और मुसा की मा भी फिरोन के बेटी के सामने खड़ी हो गई और फिरोन की बेटी ने मुसा की मा से कहा तू इस बच्छे को ले ले तू इस बच्छे को ले जा उससे भोजन खिला और इस बच्छे का देखबाल कर उसे बड़ा कर इसके लिए मेरे लिए फिरोन के बेटी ने कहा कि तो इसके देखबाल मेरे लिए कर मैं इसके लिए तुझे तनका दूँगे मैं तुझे पाउडर दूँगे मैं सब कुछ तुझे दे दूगे तुझे कपड़े देंगी तुझे सारे ज़रत का मैं पूरा करूंगी अब सब कुछ किस के घर से आथा फिरोन के घर से सब कुछ आथा उस महल से सब कुछ आथा उसी राजा ने का कि सारे नए जन में वो बच्चों को नील नदी में फैक दिया था उसे खुद के घर से प्रभू मुसा के लिए सब कुछ लाते है क्या ये प्रभू से संबव है कुछ भी प्रभू के लिए संबव प्रभू ऐसा करेगा कि आपके शत्रों आपके जरुत को पूरा करेंगे प्रभू आपके शत्र को ऐसा करेगे कि आपके जरुद पूरा करेंगे जिन लोगों ने आपको चनवती दी जिन लोगों ने आपके विरुत काम किया जिन लोगों ने आपको शाप दिया हो जब रबु सब कुछ उल्टा कर देते है तो वो आपके अधिन होंगे वो आपके पैरों के तले होंगे वो आपकी सेवा करेंगे वो आपके लिए काम करेंगे वो सब कुछ आपकी जरुत पुरा करेंगे रबु ऐसा सब आपके जुन में करेंगे गिंती के चौदा अधिया में हम पड़ते हैं गिंती चौदा के नौ और दस वच्छन को कराब पड़ेंगे जब बाकि सब लोग जब बाकि इस्रेल लोग ने मुसा से कहा वो सब बलवंत लोग है हम उनसे लड़ नहीं सकते जब सब नेराश हो गए थे योस्व और कालिप ने कहा रभु कानान को अमरे हाथों में देंगे और नौ और दस वच्छन में हम पड़ते हैं वो बलवंत लोग हमारे लेक रोठी जैसे होंगे वो बलवंत लोग हमारे लेक रोठी जैसे होंगे अलेलोया कि दोनों के थी यह बलवंत लोग हमाले रोटी जैसे हों रहे हैं आलेलोया अलेलोया थी यह बलवंत लोग अपने सारे उस सोना चांदि और भोजन को लेकर इस्राइलों को देंगे वो अंदकार का जो खजाने के इसके पास है उस अंदकार के दन संपती को कौन रखता शैतान उस अंदकार के खजाने पर कभज़ करता लेगन प्रभू कहता मैं उस अंदकार के उस दन संपती को लोगा और वो आपका हो जाएगा अब शत्रों से राज करता अब शत्रों राज करता लेकिन वो अंदेकर का खजान आपका हो जाएगा भाई प्रभू आपके लिए कुछ भी कर सकते है बेन प्रभू आपके लिए कुछ भी कर सकते है क्योंकि प्रभू आपके दर्द और तकलिफ को समझते है वो आपकी और दया करते है वो आपकी और दया करते है नहम के नौ अदे के उन्हिश वचन नहम आ, दे के उन्हिश वचन में हम पड़ते है प्रब्हु ने उस जंगल में इस्रेल को थयाग नहीं दिय आ उसके तया की कारएंड परमूश ने जंगल में इसरैmission को थ्याग नहीं दिया कि वो मर जाए और उस मेग और उस आझ के उस खंभी को परमिश नही पट ने हाटाया नहीं अप परमीश नहीं ख़ैया नहीं को धन्य सst आपका परिवर थ्यागा ने गे इस मुंबई शेहर में इस मीरा रोड में कुछ समय आप सोचेंगे कि सब मुझे भूल गए लेकिन आप भूले ने गए प्रभू आपकी देखबाल करते है सिर्फ काउधनिवा देश्चू काउधनिवा देश्चू तेरा दया मेरे जुन में बड़ा है प्रभू ने अपने एक लोगते पुत्र को हमारे ले कुरूस पर दिया उसके द्वारा हमें सब कुछ दे सकते है प्रभू की सूती हो एक बच्चन है उसे आप प्रतिके का बच्चन ले सकते हो बचन सहिदा के एकती सद्याए के उन्ही सवच है जो लोग प्रभू से डरते है जो लोग प्रभू पर बरोसा करते है दो बात उनके ले लिका है पहली बात जो प्रभू से डरते है दूसरी बात जो लोग पर बरोसा करते है उनके लिए जो भलाई परमेशन ने रखा वो बहुत महान है परमेशन ने भलाई को रखा वैसे लोग के लिए जो लोग उस पर बरोसा करते है वो बहुत महान है परमेशन ने भलाई आपके जुन में महान है उसने पहले से तैयार की उसने पहले से सब तैयार करकर रहता कहो कि प्रभू मैं तुछ और बरोसा करता हूँ इस वर्ष प्रभू आपके जुन में काम करेंगे सारा बला है आपके पास आएंगे हरे गचा चिस प्रभू की ओर से आता है सारा बला चीज परमिश्र की ओर से आता है उसके दया के कारण प्रभू ने आपके फेका ने दूसरे राजा में हम पड़ते हैं दूसरे राजा के तेरह के बाईश वचन में हम पड़ते हैं दो राजा थेरह दे के बाईश वचन और सीर्या के राजा ने इसराइल को तंग किया और सीर्या के राजा ने इसराइल को और तकलिफ दिया और वो सब प्रभु के और रोने लगे जब वो लोग प्रभु के और दुआई दे रहे थे अब जानते हैं अगले तैईस वचन में क्या पड़ते हैं प्रभु ने उनके और अनुक्र किया यहोगा को उन पर दया है और अनुक्र उनने किया क्योंकि अब राम एशोक और याकुब के साथ उसने वच्छों को बांदा था अब जानते हैं वच्छा के कारण प्रभु ने क्या किया प्रभु ने नाश होने के लिए अनुमति नहीं दे and also the lord did not throw them from his presence hallelujah thank you lord for your compassion from his presence because they were crying they were praying oh the lord did not allow them प्रभु ने ऐसे अनुमती नहीं दिया कि वो नाश हो जाए जब योना प्रभु के उपसे से बाग रहा था अब जानते कैसे प्रभु काम कर रहे थे योना के जिन में प्रभु क्या कर रहे थे पहला बात योना के एक के चार में हम पढ़ते हैं प्रभुन ने उसके विरॉद एक तुफान को बेजा ताकि उसे वो जगाए उस योना को जगाने के लिए पहले एक बड़े आंधी को परवेश ने उसके विरॉद बेजा वो आंधी उस जहाज को हिला रहा था लेकिन उसने अपने गल्थी को मैसूस नहीं किया योना ने क्या किया योना सिर्फ सो रहा था वो आंधी उसे जगा नहीं पाया वो आंधी उसे जगा नहीं पाया तो प्रभब ने दूसरे काम किया अगले वच्छन पांचवे वच्छन में पढ़ते है जो लोग उस जहाज के से यात्रा कर रहे थे बाकी जो लोग उस जहाद से यात्रा कर रहे थे वो सब गब रहे गए वो अपने भारी सामन को बाहर फेक रहे थे कुछ थो चालू था इस व्यक्ति के कारण बाकी लोग परेशनी के सामना स्किए बाकी लोग डर गए बाकी लोग हिल गए किसी तरीके से परमेशन योना को जगाना चाहते थे लेकिन फिर भी वो सो रहा था अगला काम प्रभु ने क्या किया चटे वचन में पढ़ते है चटे वचन ने परमेशन ने किसी को सीधा उसके पास बेज दियो कौन योना के पास आया उस जहाद का कप्तान योना से मिलने आया उस जहाद का कप्तान योना के पास आया और उस देखा कि है सोने वाले वेक्थी वो नाम नहीं जानता इसले कह रहा था कि सोने वाले वेक्थी तो जग जा रभु ने किसी को योना के पास बेजा अगर उस आंधी से आप जाग नहीं जाते हैं आपके आत्मिक जीवन में तो ऐसा करेगे कि प्रभू आपके आगजुबा जो जो लोग है वो भी तकलिफ में होगे अगर आप जागते हैं नहीं तो प्रभू सीधा कुछ लोग को आपके पास बेजेंगे फिर भी अगर आप मैसुस नहीं करेंगे फिर भी मन नहीं फिराएंगे थो अगले वचन में हम पढ़ते हैं प्रभू उन्हें उसके गलती को सामने दिखा दिया उसके आगया पालन जो उसने नहीं किया उसे दिखा रहा अब जानते हैं लोगोंने क्या किया उन्हें चिट्टी उड़ाया उसमें किसका नाम निकला योनाता नाम निकला और जो आग्या का उसने पालर ने किया उसे प्रभु ने दिका है अगर आदे गंटे पहले वो मन फिरा था अगर दो गंटे पहले वो मन फिरा था तो सब के सामने खुलता नहीं अगर निरंतर अगर आप मन कटोर करते हैं अगर आपके गल्तियों को आप मानते नहीं अगर मन नहीं फिरा थे तो एक समया कि प्रभब आपके पापों को दिखाएंगे सब बातों को जान पाएंगे प्रभब आपके गल्तियों को दिखा देंगे तो लोग कहेंगे कि आप एक छोर है या कुछ और कहेंगे और जब प्रभु आपको दिखा देंगे अगला प्रभु ने क्या किया और एक शारिक तौर्श से चंगाई मिला पहले देके पंद्रह वचन में हम पढ़ते है जो लोग उस जहाँच पर थे उनने उसे निखाला उसे उटाया और उस समुद्र में उसे फेक दिया और शारिक तोर से उसे चुआ गया यह सब इस लिवा क्योंकि उसने मन नहीं फिराया कैसे तो प्रभु आपको चुएंगे बहुत प्रभु आपको कैसे तो चुएंगे अगर आप जाक नहीं जाते हो अगर आप मैसुस नहीं करते है अगर आप मन नहीं फिरा थे के दे लोग हाँ दोड़ रहे थे कि प्रभु मैं मैसुस करता है और अपने गल्थे को तेरे सामने कबूल करता है इस सुब़ प्रभु आपको जगाते है अप जाक जाओ मैसुस करो अपने आपको समल्पित करो अलेलोया नहीं तो एक समय आएगा प्रभु आपको सब के समने दिखा देंगे अप जानते हैं जब उसे फेका गया वो प्रभु से प्राथना करने लगा योना प्रभु के और रोने लगा उस मचली के पेट से वो प्राथना कर और रो रहता वो दया का पिता वो दया का परमीश उसने योना को नाश होने के लिए अनुमती नहीं दी प्रभू का उसके उपर एक धया मिला परमिशन अब उसके उपसे दिसे उसे फेका नहीं जीसरे देगे पहले दो बच्छन गरा पढ़ेंगे वही परमिशन योना के पास आए परमिशन आपको जीवन दिया परमिशन उसके लिए बविश्य दिया पर्मिशन उसके एक सेवक का ही दिया पर्मिशन उसके लिएक आदर को दिया पर्मिशन उसके एक आशिश को दिया कहो धनिवात पर्मिशन तेरे अनगर के लिए कहो धनिवात तेरे दया के लिए जब कभी आप प्रभू से रोते हो जब कभी प्रभु की सामने पुकरते हो प्रभु आपको नाश नहीं करेंगे प्रभु उसके उपसे ते आपको फेकेंगे नहीं वो दया का पिता है केते हो लोगे ते प्रभु देखबाल करते है अब जानते हो उड़ाओ पत्र और जो बोजन सुर लोग खा रहे थे उसे वो भी नहीं प्राप्त हुआ जो सुर का बोजन था उसे वो भी नहीं मिल पाया उस अपने गल्थी को मैसुस किया उसने विश्वास कि मेरा पिता दया का पिता है मेरा पीता अने करका पीता है मुझे उसके पस जाऊंगा जब वो उसके पास आया जब वो पीता के पास आया वो सुवर का बोजन नि वालेलोया उसके लिए क्या मारा गया और उसके लिए एक नया वस्त्र एक नया वस्त्र, नए चपल से मिने, एक नया अंगुट, और अच्छ के पिता ने उसके लिए नही दिया, पिता से आप दूर मत रहो, उसके उपचे दूर मत रहो, एक नए लिए लिए नहीं दूर मत रहो, तू मेरा स्वर्ग ये पिता है, मेरे पा सारा आशिश है, तेरे पा सारा देया है, मेरा बविश्य तेरे हातों में है, हम सब कड़ियो के प्रभो को धनिवा देंगे, प्रोज सेर्ग ये थन धुी तेरे हैं, लौन वे लिए लिए हैंणींज देरे लिए बर्शन आशिए्य धूर्दक, वे लिए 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 लेश्ति, पूर मत रहरो धो, there is no one else like you there is no one else like you for you are great you do miracles so great there is no one else like you there is no one else like you there is no one else like you some love there is no one else like you tell your dell as I said you eat तु शक्तिमा अद्बुत काम तु करता है, नहीं तेरे जैसा कोई, नहीं तेरे जैसा कोई. तु शक्तिमा अद्बुत काम तु करता है, नहीं तेरे जैसा कोई, नहीं तेरे जैसा कोई. तु शक्तिमा अद्बुत काम तु करता है, नहीं तेरे जैसा कोई, नहीं तेरे जैसा कोई. अद्बुत काम तु करता है, नहीं तेरे जैसा कोई, नहीं तेरे जैसा कोई. आज तेरे जैसा कोई, नहीं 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 तेरे जैसा कोई, न For you are great, you do miracles so great, there is no one else like you, there is no one else like you. For you are great, you do miracles so great, there is no one else like you. There is no one else like you.